नमस्ते बच्चों, कैसे हैं आप? आशा है आप स्वस्थ होंगे। मैं आपकी हिंदी विषय की अध्यापिका नीलिमा इक्का। आज मैं आपको आपकी पाठ्य पुस्तक छवि में से पाठ पंद्रह, अंक की मात्रा का प्रयोग पढ़ाने जा रही हूँ। जब हम अंक की मात्रा किसी व्यंजन पर लगाते हैं तो उसे हम किस प्रकार पढ़ते हैं, इस पाठ में हम पढ़ना सीखेंगे। प में अंक की मात्रा पंख, पंख। ड में अंक की मात्रा डंक, डंक। त में अंक की मात्रा तंग, ग, तंग। ह में अंक की मात्रा हंग, स, हंस। ता में अंक की मात्रा तंग, ग, तंग। स में अंक की मात्रा संग, ग, संग। ज में अंक की मात्रा जंग, ग, जंग। अ में अंक की मात्रा अंग, ग, अंग। र में अंक की मात्रा रंग, क, रंक। र में अंक की मात्रा रंग, ग, रंग। ड में अंक की मात्रा डन, डा में आ की मात्रा डा, डंडा। श में अंक की मात्रा शंख, शंख। क में अंक की मात्रा कंग, धा में आ की मात्रा धा, कंधा। झ में अंक की मात्रा झन, टा में आ की मात्रा टा, झंडा। फा में अंक की मात्रा फन, दा में आ की मात्रा दा, फंदा। सा में उ की मात्रा सु, र में अंक की मात्रा रंग, ग, सुरंग। च में अंक की मात्रा चन, द, न, चंदन। जा में अंक की मात्रा जंग, ग, ल, जंगल। प, ता में अंक की मात्रा तंग, ग, पतंग। न, ना में अंक की मात्रा नन, द, न, नंदन। पा में अंक की मात्रा पन, जा में आ की मात्रा जा, ब, पंजाब। का में अंक की मात्रा कंग, ग, न, कंगन। गा में अंक की मात्रा गंग, गा में आ की मात्रा गा, जल, गंगा जल। रा में अंक की मात्रा रंग, ग, रंग। बा में ई की मात्रा बी, र में अंक की मात्रा रंग, गा में आ की मात्रा गा, रंग बिरंगा। पा में अंक की मात्रा पन, च, शा में ई की मात्रा शी, ल, पंचशील।
मा में अंग की मात्रा मंग, ग, ल, वा में आ की मात्रा वा, र, मंगलवार। ग में अंग की मात्रा गंग, गा में आ की मात्रा गा, रा में आ की मात्रा रा, म, गंगाराम। पा में अंग की मात्रा पंच, रा में अंग की मात्रा रंग, गा में आ की मात्रा गा, पंचरंगा। रा में अंग की मात्रा रंग, ग, शा में आ की मात्रा शा, ला में आ की मात्रा ला, रंगशाला। अ में अंग की मात्रा अंध, का में आ की मात्रा कार, अंधकार। अब हम इसे एक बार दोबारा से पढ़ते हैं। पंख, डंक, तंग, हंस, तंग, संग, जंग, अंग, रंक, रंग, डंडा, शंख, कंधा, झंडा, फंदा, सुरंग, चंदन, जंगल, पतंग, नंदन, पंजाब, कंगन, गंगाजल, रंग बिरंगा, पंचशील, मंगलवार, गंगाराम, पंचरंगा, रंगशाला, अंधकार। बच्चों, अभी हमने अंक की मात्रा से बने शब्दों को पढ़ा। अब हम अंक की मात्रा से बने शब्दों के वाक्यों को पढ़ते हैं। बसंत का मौसम बहुत सुहावना हो जाता है। रंग बिरंगे फूल खिल जाते हैं। सब पतंग उड़ाते हैं। मेरे घर के पास एक बंदर है। उसका नाम चीकू है। उसका एक दोस्त लंगूर है। वे पतंग देख देख कर खुश होते हैं। नंदन वन में मंगल है। बंदर अंगूर खूब मन से खाता है। चीकू बंदर चंचल है। पतंग लेकर भागता है। इनको हम दोबारा से पढ़ते हैं। बसंत का मौसम बहुत सुहावना हो जाता है।
रंग बिरंगे फूल खिल जाते हैं। सब पतंग उड़ाते हैं। मेरे घर के पास एक बंदर है, उसका नाम चीकू है। उसका एक दोस्त लंगूर है। वे पतंग देख देख कर खुश होते हैं। नंदन वन में मंगल है। बंदर अंगूर खूब मन से खाता है। चीकू बंदर चंचल है, पतंग लेकर भागता है। बच्चों, आप इन शब्दों को पढ़ने का बार बार अभ्यास करिएगा। आपको इस पाठ से संबंधित अभ्यास कार्य भेजा जा चुका है। आप उसे अपनी अभ्यास पुस्तिका में लिखिए और साथ में याद भी कीजिए। अच्छा बच्चों, धन्यवाद। घर पर रहिए, सुरक्षित रहिए।